एक बार एक बिखारी अपने जीवन से परिसान हो चुका था क्योंकि उसे अपने जीवन को चलाने के लिए भीक मांगना पड़ता था उसे हर एक चीज के लिए भीक मांगना पड़ता था इसी बात को लेकर वे दुखी रहता और दिन भर यही सोचता कि उसके जीवन में बदला कैसे आएगा यह सोचकर वे निरास हो जाता वे हर दिन देखता कि बहुत सारे लोग निरास होकर आँखों में आशो लिये लोग और बिभिनी चिंताओं से परिसान लोग कौतम बुद्ध की तरफ जाते हैं और वापस लोड़ते समय वे लोग बहुत ही खुस होते थे वे भिखारी यह नहीं समझ पा रहा था कि कौतम बुद्ध उनके साथ ऐसा क्या करते थे कि बेहद खुस हो जाते थे वापस लोड़ते हुए लोगों के हाथों में ना तो ठेर सारे पैसे होते थे ना ही सोनी चादी तो फिर ऐसा क्या होता था कि लोग बुद्ध के पास से लोड़ते वक्त इतना खुस होते थे यह सब सोचकर वे भिकारी भी निरड़ा लेता है कि वे भी महत्मा बुद्ध के पास जाएगा और देखेगा कि यहसा वहाँ क्या हो रहा है कि दुखी लोग उनके पास जाकर खुस हो जाते हैं वे बुद्ध से मिलने के लिए उनकी पास चल पड़ता है जहां बुद्ध मौजूद थे वहाँ बहुत लंबी-लंबी कतार लगी हुई थी तो वे भिकारी भी एक कतार में लग जाता है कतार में लग कर वे अपनी बारी का इंतजार करने लगता है देखते ही देखते उसकी बारी भी आती है और वे बुद्ध से कहता है बुद्ध मैं बहुत ही गरीब हूँ मेरे पास कुछ भी नहीं है मुझे अपना जीवन चलाने के लिए भी दूसरों से भीक मांगनी पड़ती है अब आप ही बताइए कि मैं उतनी जीवन को कैसे बहत पिखारी के मन में एक असंका जाग उड़ती है अपनी असंका को दूर करने के लिए बिखारी ने पूछा, मैं तो एक बिखारी हूँ, मैं लोगों को दान कैसे दे सकता हूँ, और कैसे लोगों की सहायता कर सकता हूँ, मुझे तो खुद अपना जीवन चलाने के लिए दूसरों से मांगना पड़ता है, यह सब सुनने के बाद कौतम बुद थोड़ी देर चुप रहें, और फिर उसे बोले तुम्हारे पास दो हाथ हैं, जिससे तुम लोगों की सेवा में लगा सकते हो, और दूसरों का भला कर सकते हो, इसके अलामा तुम्हारे पास मुझ भी है, जिससे तुम लोगों से बाते कर सकते हो और दूसरों का होसला बढ़ा सकते हो यह सब करके भी तुम दूसरों की सहायता कर सकते हो जरूरी नहीं है कि दान सिर्फ पैसों से किया जाए हम चाहें तो हम सिच्चा का भी दान कर सकते हैं चाहें तो अन्य का भी दान कर सकते हैं उपर वाले ने अगर किसी क पूरते अच्छा सरीर दिया है तो वो गरीब नहीं हो सकता वे तो बस दिमाग से गरीब है उसे इस बिचार से हटकर दूसरों की सेवा में लगानी चाहिए बुद्ध की यह बात सुन लेने के बाद वे भिखारी बहुत ही जादा कुस हो जाता है और उसका मन अब चिंता में समय बरबात करते हैं कि हम गरीब हैं लेकिन यह सत्त नहीं है सत्त तो यह है कि जब तक हमारा सरीर पूरी तरह से बहतर है तो हम उसका उप्योग करके आगे बढ़ सकते हैं और खुद के जीवन को बहतर बना सकते हैं अगर कोई ब्यक्ति सिर्फ अपने गरीबी पर ध्यान दे और उसे बदलने की कोशिस ही ना करे तो वे सबसे बड़ा मुर्ख होता है